अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. आज के इस वीडियो में आपको capital smart city में ओवरसीज़ ईस्ट के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा कि ओवरसीज़ ईस्ट में इस वक्त डेवलपमेंट का सूरत हाल क्या है as of twelfth of July 2023। अब इस पूरी वीडियो में जितनी आप फुटेज देखेंगे ये किसी स्पेसिफिक सेक्टर के हवाले से नहीं है, किसी भी स्पेसिफिक ब्लॉक के हवाले से नहीं है। ये ओवरऑल इन जनरल मैं तमाम overseas block को कवर करने की कोशिश करूंगा कि ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक में इस वक्त डेवलपमेंट का सूरत हाल क्या है। राइट now जो आप दो बिल्डिंग्स देख रहे हैं, राइट साइड पे जो बिल्डिंग है जो capital hills lake view block में है, इसका नाम है मस्जिद। और ये जो मस्जिद है बेसिकली ये ओवरसीज़ ईस्ट के लिए, एक डिस्ट्रिक्ट के लिए स्पेसिफिकली जामिया मस्जिद है। वैसे तो डिस्ट्रिक्ट के अंदर, इस ब्लॉक के अंदर स्पेसिफिकली डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर मॉस्क हैं, जैसे सी ब्लॉक में है, जैसे आगे ई ब्लॉक में बन रही है। ये जो मस्जिद है ये पूरी जामिया मस्जिद है जो बेसिकली ओवरसीज़ ईस्ट के तमाम मेंबर्स को ओवरऑल केटर करेगी। और इस मस्जिद के सामने बिल्कुल जो बिल्डिंग बन रही है, इस बिल्डिंग का नाम है सेल्स गैलरी। फ्यूचर में जो स्मार्ट सिटी का हेड ऑफिस होगा वो इस बिल्डिंग में मूव करेगा और मोस्ट प्रॉब्ली आने वाले आपको देखेंगे तकरीबन दो से तीन माह बाद ये ऑफिस ऑपरेशनल हो जाएगा। अब इस ऑफिस के लेफ्ट साइड पे जो आपको जहाँ पे कुछ विलास बने हुए नजर आ रहे हैं, इस सेक्टर का नाम है सेक्टर ए। और ये जो पॉइंट है इस पॉइंट का नाम है access one road, ring road से कनेक्टिंग पॉइंट। अब रिंग रोड जो है बेसिकली आर वन रोड जो है ये ओवरसीज़ ईस्ट में एक रोड है एक सौ अस्सी फुट। ये ओवरसीज़ ईस्ट में भी है, overseas central में भी है, overseas prime वन में भी है और overseas harmony park overseas central में भी है। तमाम जगहों पे यही रोड कनेक्ट करेगी। बेसिकली एक रोड है, तकरीबन इस रोड की टोटल जो लेंथ बनती है तकरीबन सैंतालीस किलोमीटर बनती है। ये पूरे स्मार्ट सिटी के सर्कल में, यानी पूरे स्मार्ट सिटी के अंदर जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स होंगे तमाम को इक्वल कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगी। इस वीडियो में मैं कोई गूगल अर्थ की इमेजेस नहीं डालूंगा क्योंकि सारा एरिया जो ऑलरेडी मेंबर्स को पता है कि ये एरिया कैसा बनता है, तो मैं सिर्फ डिटेल्स एक्सप्लेन करूंगा आर वन रोड को सेंटर पॉइंट रखते हुए। और एंड पे जो दो बिल्डिंग्स बन रही हैं जो रिसेंट डेज में काफ़ी तेज़ी से मुकम्मल हुई हैं, उन दोनों बिल्डिंग्स को एक्सप्लेन करूँगा। राइट now मेरे जो राइट साइड पे फुटेज है बेसिकली फ्लावर पार्क के जो 260 कनाल का एक पार्क है और लेफ्ट साइड पे सेक्टर बी की है जहाँ पे वन कनाल के विलास बने हुए हैं तकरीबन 46 और तकरीबन छः मेंबर्स ऐसे हैं जिन्होंने अपने विलास पे खुद कंस्ट्रक्शन किया है। तो आउट ऑफ 160 प्लॉट आपके तकरीबन ऐसे प्लॉट कह लें कि 55 टू 60 प्लॉट ऐसे हैं जिन पे आपको सितंबर 2023 से आबादी नज़र आना शुरू हो जाएगी। अभी लेफ्ट साइड पर जो सी ब्लॉक है और सी ब्लॉक से आगे जो एक रोड मैं आपको दिखाता हूँ, ये रोड जो है ये capital smart city का सबसे पुराना रोड है। यानी सबसे पहले जो रोड बना था जो एक्सेस पॉइंट थ्री है बेसिकली, इस एक्सेस पॉइंट थ्री से प्रीवियसली पास्ट में जब भी हम स्मार्ट सिटी विजिट करते थे बैक साइड पे वो chakri road है और chakri road से आप होते हुए इस पॉइंट पे आके मैच करते थे और इस पॉइंट से आगे सामने आपको एक मस्जिद मिलती है। मस्जिद एक पॉइंट रखा हुआ था capital smart city में जब भी हम विजिट करते थे जो सबसे पहली बिल्डिंग ऑपरेशनल हुई थी उस बिल्डिंग का नाम था ये मॉस्क जो सेक्टर सी में है। और मॉस्क के बिल्कुल सामने ये आपका जो प्लाजा बन रहा है, बिल्डिंग बन रही है, ये दस कनाल की बिल्डिंग है लेक व्यू हाइट्स के नाम से। अब लेक व्यू हाइट्स उसका क्यों नाम है, क्योंकि इसमें बेसमेंट, ग्राउंड और फर्स्ट तो कमर्शियल यूज़ के लिए होगा। जैसे आप यूएई में देखते हैं कि आपको जो कमर्शियल बिल्डिंग्स हैं वो सिर्फ बेसमेंट, ग्राउंड और फर्स्ट में मिलती हैं और उसके ऊपर सिर्फ अपार्टमेंट्स मिलते हैं, वो भी हाई एंड अपार्टमेंट्स। अब यहाँ पर जो मस्जिद के सामने बिल्डिंग बन रही है इसके ऊपर वाले सात फ्लोर कंप्लीट हो गए हैं, सिर्फ दो फ्लोर्स बाकी हैं। ग्राउंड प्लस टेन की बिल्डिंग है, तो ground plus seven is already completed और ऊपर लास्ट वाले दो फ्लोर्स जो हैं वो भी मेरे ख्याल में by the end of this year complete हो जाएंगे। तो ये वाला प्लाजा जो है ये भी ऑपरेशनल हो जाएगा। इस प्लाजा के ऑपोजिट साइड पे ये जो सोसाइटी का ये मशीनरी यार्ड है। आमतौर पे जो ओवरसीज़ ईस्ट और इसके नेबरिंग एरिया में जो मशीनरी लगी होती है वो सारी आके यहाँ पे पार्क होती है। इसके बिल्कुल साथ एडजस्टेंट जो राइट साइड पे है वो लामायर का एरिया है। अब लामायर है जो एक दुबई बेस एक आपने कॉन्सेप्ट देखा होगा कि वाटर बॉडी के साथ साथ आपके ना वॉकिंग ट्रैक्स होते हैं जहाँ पे आप शॉपिंग कर सकते हैं, जहाँ पे आप फूड की आउटलेट्स हैं, जहाँ पे डिफरेंट किस्म के ब्रांड्स होंगे। सेम इसी लामायर को एक कॉन्सेप्ट पे तैयार किया जा रहा है कि फ्यूचर में जितने पाकिस्तान के बड़े ब्रांड्स हैं उनको यहाँ पे अकोमोडेट किया जाएगा। अब लामायर की खास बात यह है कि लामायर में एंटर होते साथ ही शुरू में पार्किंग है, लेफ्ट साइड पर जो मैंने मार्क भी की हुई है। और लामायर की इस पार्किंग में आप गाड़ी पार्क करेंगे और पूरा जो एरिया डैम के सराउंडिंग में है ये सैकड़ों एकड़ का एरिया है जो सोसाइटी ने 99 ईयर की लीज़ पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ख़रीद रखा है। अब इस एरिया में डैम को ख़रीद रखा है, बेसिकली चहान डैम को। उसके नेबरिंग जो ज़मीन है वो प्राइवेट लैंड थी, वो प्राइवेट सोसाइटी ने एक्वायर करके उनकी ओनरशिप में है, वो कोई लीज़ पे नहीं है। अब इस डैम की सराउंडिंग में जो भी प्रॉपर्टीज़ होंगी वो बहुत हाई एंड प्रॉपर्टीज़ होंगी इन फ्यूचर, क्योंकि पाकिस्तान में इस तरह कॉन्सेप्ट पाकिस्तान में नहीं है पहले। जैसे capital smart city बहुत सारी चीज़ें इसमें इस प्रोजेक्ट में नहीं की हैं। सबसे पहली चीज़ जो की है कि मोटरवे से इंटरचेंज इंडिपेंडेंटली लिया है, इससे पहले किसी सोसाइटी ने लिया था। इसके अलावा लामायर का कॉन्सेप्ट देख लें, हेराडाइन गोल्फ का कॉन्सेप्ट देख लें, इसके अलावा आपका ओवरसीज़ का कॉन्सेप्ट देख लें। ओवरसीज़ आपको हर सोसाइटी में नजर आता है, overseas block, overseas block, overseas block. इस overseas block को इंट्रोड्यूस करवाने वाला पाकिस्तान में जिस कंपनी का नाम था capital smart city, इसने overseas block इंट्रोड्यूस करवाया था। इससे पहले ओवरसीज़ का कॉन्सेप्ट ही नहीं था। अब मेरे लेफ्ट साइड पे जो सेक्टर है इसका नाम है सेक्टर ई, यहाँ पे पाँच मरला के प्लॉट्स हैं। और राइट साइड पे जो सेक्टर है उसका नाम है हार्मनी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट। अब हार्मनी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट में अच्छी बात इस वक्त ये है कि जो पाँच मरला और साढ़े तीन मरला के विला अपार्टमेंट्स हैं उनके स्ट्रक्चर ज़मीन से निकल आए हैं। तकरीबन छः छः सात सात फुट उनकी जो वॉल्स हैं या पहला बीम कह लें, जो पहला बीम होता है बेसिकली वो डलने की जो टाइम है वो आ गया है। और अभी आपको अगले तकरीबन ये छः महीने के अंदर सोसाइटी की जो साइट सुपरवाइज़र और इंजीनियर्स हैं उनके मुताबिक नेक्स्ट सिक्स मंथ में कंप्लीट कर दिया जाएगा। अब मैं यहाँ पे एक और पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ कि आपने पूरी जितनी भी स्मार्ट सिटी की वीडियोज़ देखेंगे ना तो आपको नेबरिंग एक स्मार्ट सिटी में वैली का व्यू आता है कि सेंटर में स्मार्ट सिटी है और सारे सराउंडेड बाय यानी कि पहाड़ है, तो आपको वो एक बहुत अच्छा सूदिंग व्यू मिलता है कि आपने अगर घर में बैठे हैं और आपको शाम का टाइम है, आप you are having a sip of coffee, तो आपके सामने बिल्कुल जो व्यू बनेगा वो ऐसे ही होगा जैसे E seven, F seven, F six, F eight, F E eight, in area से जैसे आपको मार्गला का व्यू मिलता है, फैसल मस्जिद का व्यू मिलता है, उस तरह का व्यू मिलेगा। तो फ्यूचर में जो एरिया होगा ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होगा, क्योंकि इस्लामाबाद के अंदर इस तरह वाटर के साथ साथ कॉन्सेप्ट बनाने का प्रोजेक्ट्स नहीं है।
अब यहाँ पे इसकी एक अच्छी बात ये भी है कि लामायर के साथ जो बिल्कुल हार्मनी पार्क ब्लॉक को रखा गया है, तो अगर आपके पास साढ़े तीन मरला का प्लॉट है या विला अपार्टमेंट है या अपार्टमेंट है, कुछ भी है, तो आपके सबसे अच्छी बात यह है कि आपकी प्रॉपर्टी फ्यूचर में जाके काफ़ी ज़्यादा गेंस लेगी। अब मैं वापस जाता हूँ जिस पॉइंट से मैंने स्टार्ट किया था, ये मैं सेक्टर्स के दरमियान से होता जाऊँगा आर वन रोड दिखाते हुए ताकि मेंबर्स को आइडिया मिल सके। सेंटर में ई ब्लॉक और डी ब्लॉक के दरमियान में कुछ पार्शल प्लॉट है और इससे पीछे जाएँ तो आपका जी ब्लॉक तक आता है, जो लैंड अभी तक लिटिगेटेड है, सोसाइटी की तरफ से प्रिक्योर्ड नहीं है। अब जब ये लैंड प्रिक्योर्ड होगी तो ये सारा एरिया जो है आपको ये लैंडस्केप बहुत अच्छी बनेगी, क्योंकि सारा एरिया जो है लेवल एक, एक स्केल पे आ जाएगा। तो एक स्केल आने के बाद डेफिनेटली आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे आपको किस तरह का व्यू मिलेगा। मेरे अभी लेफ्ट साइड पे जो ब्लॉक है उसका नाम है सेक्टर डी, जहाँ पे ट्रिवलीज विला के नाम से सोसाइटी ने, एक इंडिपेंडेंट कंपनी ने, ट्रिवलीज ने यहाँ विलास लॉन्च किए थे, but later on they backed off. अब सोसाइटी के पास ये पूरा ब्लॉक है, जिन मेंबर्स के पास ट्रिवलीज विलास हैं उनको डेफिनेटली possession मिल जाएगा। बाकी इस ब्लॉक में जो विलास बचते हैं उस विलास को सोसाइटी इटसेल्फ मेंबर को पास ऑन करेगी डेवलपर पोजेशनेबल करने के बाद। राइट साइड पे जो ये ग्रीन वाला पार्ट नज़र आ रहा है, इससे पहले जो रोड आपको नज़र आ रहा है, ये इसी ट्रिवलीज के लिए आठ मरला के कमर्शियल प्लॉट्स हैं, ये उनकी पार्किंग है। और इससे आगे दोबारा अब मेरे लेफ्ट साइड पे सी ब्लॉक है और सी ब्लॉक है राइट साइड पे जो आपका आता है I block आता है, सेंटर में लीनियर पार्क है। अब ये जो बिल्डिंग बन रही है ये एफ वन एच है, हॉस्पिटल का प्लॉट है, तो छोटा जो मेडिकल क्लिनिक होगा वो साइड पे इस इस जगह पर बनाया जाएगा। तो अभी साइड पे एक और फिफ्टी बेड का हॉस्पिटल है, मैं किसी दिन बाद में वीडियो बना दूंगा उसकी। फिफ्टी बेड का एक हॉस्पिटल और ओवरसीज़ ईस्ट में एक दूसरा क्लिनिक। अब देखिए सेक्टर के अंदर यानी एक ब्लॉक है ओवरसीज़ ईस्ट, उसके अंदर आके बारह ब्लॉक्स हैं, बारह सेक्टर्स हैं। हर सेक्टर को उस लिहाज से जितनी अम्यूनिटीज़ हैं उसके नियर बाय स्टेप पे, नियर बाय वॉकिंग डिस्टेंस पर प्रोवाइड की गई हैं कि आपको हर चीज़ जो है ऑन ग्राउंड मिलती है और सारी बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे मिलती है। तो ये सबसे पॉजिटिव बात है। अब मेरे लेफ्ट साइड पे जो सी ब्लॉक के दस मरला के विलाज हैं, इन तमाम विलाज का जो possession है फाइनल स्टेज में आ चुका है। इनफैक्ट मैं आज या कल कुछ दिनों बाद मैं की वीडियोज़ भी पोस्ट कर दूंगा कि सी ब्लॉक में इस वक्त विलास का स्टैंडर्ड क्या है, विलास का स्टेटस क्या है, और इसके अलावा पाँच मरला, सात मरला, दस मरला, बारह मरला, एक कनाल, दो कनाल के विलास के हवाले से मैं इंडिपेंडेंट वीडियोज़ पोस्ट कर दूंगा ताकि मेंबर्स को उसकी अपडेट मिल सके। अब मेरे लेफ्ट साइड पे दोबारा, अब ये पूरा स्मार्ट आपको अगर आज की डेट में कोई इंडिविजुअल जाके रहना चाहे तो यहाँ पे अपना घर स्टार्ट करता है तो साल डेढ़ साल तो आपको लगना है घर बनाने में। अब साल डेढ़ साल बाद आप देखेंगे तो यही एरिया आपको मुकम्मल आबाद नज़र आएगा, क्योंकि इस वक्त साइट पे सेक्टर ओवरसीज़ ईस्ट में सेक्टर बी में स्कूल है, सेक्टर सी में मस्जिद है, सेक्टर सी में दस कनाल का जो है कमर्शियल बिल्डिंग है, सेक्टर डी में आपका बाईस कनाल की अपार्टमेंट बिल्डिंग है, सेक्टर ए के अपोजिट साइड पे आपका हॉस्पिटल के प्लॉट भी हॉस्पिटल कंस्ट्रक्ट हो रहा है, उसके पीछे ग्रैंड जामिया मॉस्क है। मतलब जितनी अम्यूनिटीज़ आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं ना। अभी आपने ये वीडियो देखी होगी तो उसमें आपको सारा पार्ट ग्रीन नजर आया होगा, क्योंकि सोसाइटी ने ओवरसीज़ ईस्ट का ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट एरिया ऐसा जो ग्रीनरी के रिजर्व किया हुआ है। आपको मैं एग्जांपल देता हूँ बी ब्लॉक की। अब बी ब्लॉक के अगर नेबर में देखें, नॉर्थ में, ईस्ट में, वेस्ट में, साउथ में, चारों तरफ आपको ना पार्क मिलते हैं। यानी कि आप एक तरफ दो सौ साठ कनाल का पार्क है जहाँ पे वन कनाल के प्लॉट्स हैं, एक तरफ आपका प्लॉट जो आता है वो तकरीबन एक सौ लीनियर पार्क है सी ब्लॉक और जे ब्लॉक वाला, और उसके अलावा आपके बी ब्लॉक और जे ब्लॉक वाला, ए ब्लॉक और बी ब्लॉक के दरमियान लीनियर पार्क है। तो लीनियर पार्क्स बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। तो अगर आपके पास अभी इन्वेस्टमेंट है और आप सिर्फ ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट दे के पोजेशनेबल प्लॉट खरीदना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर लाजमी रब्ता करें, क्योंकि आपके पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी शायद दोबारा ना आए। क्योंकि सोसाइटी के पास जो विलास के लिए रिजर्व प्लॉट थे, सोसाइटी ने फैसला किया है कि हम उनको जनरल पब्लिक के लिए फ्लोट करेंगे ताकि जनरल पब्लिक उन प्लॉट्स पे पोजेशन लेके डायरेक्टली कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सके। सोसाइटी ने तकरीबन विलास के लिए ओवरसीज़ ईस्ट में तकरीबन पंद्रह सौ प्लॉट रिजर्व किए थे और पंद्रह सौ प्लॉट्स में से तकरीबन नौ सौ समथिंग प्लॉट हैं जो विलास जिन पे बन चुके हैं। उसके अलावा जो बाकी तकरीबन एक सौ से एक सौ बीस प्लॉट ऐसे हैं जो सोसाइटी की तरफ से डिफरेंट मेंबर्स को एलोकेट हो गए थे। उसके अलावा ये पीछे आपको स्मार्ट बेड फिफ्टी बेड का स्मार्ट हॉस्पिटल भी नज़र आ रहा है और इसके साथ सोसाइटी ने जो रिमेनिंग प्लॉट बचते थे चार सौ सत्रह प्लॉट, उन तमाम प्लॉट्स को विद पोजेशन मेंबर के लिए ऑफर कर दिया है कि आप थर्टी परसेंट पेमेंट करके अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ओवरसीज़ ईस्ट के मेंबर्स के लिए या ओवरसीज़ ईस्ट में जो भी प्लॉट लेना चाहता है उसके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अब ये जो मैं चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ ये सारी वो चीज़ें हैं जो मैं आपसे अज्यूम नहीं करवा रहा कि let's assume यहाँ पे ये बनेगा या let's suppose यहाँ पे ये बनेगा। ये सारी चीज़ें ऑन ग्राउंड रियलिटी हैं। आज की डेट में अगर आप मोटरवे से स्मार्ट सिटी में जाना चाहते हैं तो क्या आपके पास अपॉर्चुनिटी है? यस है। क्या स्मार्ट सिटी की साइड पे चार सौ फुट का रोड बन रहा है? यस बन रहा है। क्या स्मार्ट सिटी की साइड पे हॉस्पिटल है? यस हॉस्पिटल है। क्या स्मार्ट सिटी की साइड पे घर बन रहे हैं? तकरीबन इस वक्त हज़ार नौ सौ समथिंग विला सोसाइटी के प्राइवेट विलाज मिला के नाइन्टी टू विलाज प्राइवेट है, तो तकरीबन आपके हज़ार के आसपास घर पोजेशन की फॉर्म में आने वाले हैं सितंबर से। उसके बाद साइड पे मस्जिद है, स्कूल है, यस है। स्कूल, आप इस कॉन्सेप्ट को देखें कि स्मार्ट सिटी इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, इतना फ्यूचरिस्टिक सोच के साथ आ रहे हैं कि स्मार्ट सिटी ने अपना एजुकेशन नेटवर्क भी अपना रखा है। यानी एजुकेशन नेटवर्क ऐसे रखा है कि इंटरनेशनल जो एजुकेशनिस्ट हैं उनके साथ मिल के एक सिलेबस तैयार किया जाएगा जो स्मार्ट सिटी के अंदर स्मार्ट स्टेम के नाम से एक सिस्टम होगा, जिसमें जितने स्मार्ट सिटी के अंदर जो मेंबर्स होंगे उनके बच्चों को जहाँ पर जो एजुकेशन दी जाएगी वो इस इक्कीसवीं सदी की यानी दो हज़ार तेईस की एजुकेशन होगी, ना कि वो nineteen ninety seven, nineteen nineties वाली एजुकेशन कि जहाँ पे दुनिया कहाँ पे कहाँ जा रही थी, दुनिया माइक्रोसॉफ्ट डिस्कस कर रही है और हम अभी तक अभी तक बैठ के जो है डॉस डिस्कस कर रहे हैं, एम एस डॉस डिस्कस कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे जो एजुकेशन का सिस्टम है, जो हेल्थ केयर का सिस्टम है, आप इमेजिन करें कि एक सोसाइटी को जुमा जुमा तकरीबन को पाँच साल हुए हैं अभी ग्राउंड पर आए हुए, ये बहुत कम टाइम है, एक डेढ़ दो लाख कनाल के प्रोजेक्ट के लिए बहुत कम टाइम है। इन दो लाख कनाल के प्रोजेक्ट में सोसाइटी के पास इस वक्त जो है वो कैंसर का हॉस्पिटल है, सेंसर के सोसाइटी के पास इस वक्त जो है हार्ले स्ट्रीट क्लिनिक जो आपके सामने लिवर ट्रांसप्लांट के लिए यूके का सबसे बड़ा मशहूर हॉस्पिटल है, सोसाइटी के पास वो मौजूद है। सोसाइटी के पास अपना गोल्फ कोर्स मौजूद है, सोसाइटी के पास अपने विलास मौजूद हैं, सोसाइटी के पास अपना रोड नेटवर्क, अपनी ज़मीनें, अपनी मशीनरी, अपनी लेबर, अपने आर्किटेक्ट्स, सारा कुछ इन हाउस है। तो सोसाइटी को कुछ प्रिक्योर नहीं करना बाहर से। यानी कैपिटल स्मार्ट की अच्छी बात यही है ना कि आपको हर चीज़ जो है वो इन हाउस मिलनी है। अब इसी अंदाज़ा लगा लें कि इस वक्त क्या साइट पर मस्जिदों की कमी है।
एक मस्जिद जो है वो एक मुसलमान की बेसिक नेसेसिटी है। आपके बच्चे जब smart city में आके रहेंगे तो डेफिनेटली अगर आपके वॉकिंग डिस्टेंस में मस्जिद है, अजान होती है, तो डेफिनेटली बच्चे को अब नमाज़ के लिए ज़ाहिर सी बात है तरगीब मिलेगी, नमाज़ के उसको दावत मिलेगी, वो नमाज़ पढ़ने जाएगा। तो आपके बच्चों की ग्रूमिंग के लिए, आपके बच्चों के फ्यूचर के लिए या ओवरऑल इन जनरल देखा जाए तो ये बहुत पॉजिटिव बात है कि एक सिर्फ सेक्टर ईस्ट देख लें, ईस्ट ब्लॉक के अंदर अभी घर एक भी नहीं है, बंदा एक भी नहीं रहता, और सोसाइटी की तरफ से तीसरी मस्जिद बनाई जा रही है। अब ये जो पीछे आपको सेल्स, ये कैपिटल हिल्स लेक व्यू जो कम्युनिटी पार्क नज़र आ रहा है, इससे पहले जो सेल्स गैलरी है, इसकी बैक साइड पर जो मस्जिद देखें, इस मस्जिद का एरिया बनता है सिक्सटी फोर कनाल, चौंसठ कनाल पे मस्जिद बनाई जा रही है। और जो ग्रैंड जामिया मस्जिद है जिस पे कंस्ट्रक्शन हो रही है, जो सेंटर में आती है इसके overseas central के, उस एरिया का जो टोटल एरिया बनता है उसका वो बनता है I think two fifty two kanal. ढाई सौ कनाल की मस्जिद, चौंसठ कनाल की मस्जिद, आठ कनाल की मस्जिद, दस कनाल की मस्जिद, ये तो एक ट्रेंड बन गया ना यहाँ पे कि हमने इतनी चीज़ें साइड पे बनानी है। उसके अलावा एजुकेशन सिस्टम का मैंने जिक्र कर दिया कि जो वर्ल्ड रिनोन एजुकेशनिस्ट हैं, पाकिस्तान के टॉप एजुकेशनिस्ट और प्लस जो यूरोप के और प्लस यूके के टॉप एजुकेशनिस्ट हैं, वो सारे कॉन्ट्रैक्ट में हैं। अब कॉन्ट्रैक्ट में तो उनके साथ सोसाइटी उनके साथ मिलके एजुकेशन सिस्टम अपना खुद डिज़ाइन करेगी, यानी बच्चों को वो टिपिकल नहीं पढ़ाया जाएगा कि फॉर एग्जांपल आप थ्योरम याद करें, ये करें वो करें। दो हज़ार तेईस का एजुकेशन सिस्टम और दो उन्नीस सौ नब्बे का एजुकेशन सिस्टम में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, तैंतीस साल का फ़र्क है, thirty three years is a number. ये सिर्फ अल्फाज के लिए नहीं है, एक्चुअल में एक नंबर है। तो सोसाइटी ने उसको मद्देनज़र रखते अपना सिस्टम क्रिएट किया, आपके सामने है। अभी मैं दूसरी बात ये करता कि सोसाइटी में आप देखें तो आपके पार्क का सिस्टम, अभी सोसाइटी में एक बंदा भी नहीं रहता और दो सौ साठ कनाल का पार्क पीछे आपको नज़र आ रहा है। अब बी ब्लॉक में मैंने जिक्र किया था, तीन साइड पे आपके पार्क है और छोटे मोटे पार्क नहीं है। अगर आप कहते हैं मैं किसी दिन गूगल अर्थ पे मेजर कर दूंगा, एक एक पार्क जो है कम से कम जाके सौ सौ कनाल, डेढ़ डेढ़ सौ कनाल का पार्क है। ये मेंबर्स को फैसिलिटीज़ मिल रही हैं कि अगर आप घर बनाते हैं यहाँ पे तो आपको हम हर तरह से अकोमोडेट करेंगे best of the best abilities के साथ। पीछे आप लैंडस्केप देख लें, अगर आप यहाँ पर रहते हैं, जब यहाँ पे एटलीस्ट आपके घर का जो स्ट्रक्चर अलाउड है आपको थर्टी एट फीट की हाइट अलाउड है, अठतीस फुट की हाइट के साथ आप पीछे बैकग्राउंड में देखें, अगर घर आपको बना हो तो आपको थ्री सिक्सटी डिग्री में, यानी तीन सौ साठ डिग्री के जाविये में आपको जो चीज़ नज़र आएगी वो होगा पहाड़, खूबसूरती, पार्क्स, मसाजिद, एजुकेशन सिस्टम और state of the art villas. अब देखें कि जहाँ पे नौ सौ विलास सोसाइटी ने खुद बनाए हैं, अगर आप रिदम देखें, उनकी सिंक्रोनाइजेशन देखें तो तमाम विलास तकरीबन आमतौर पे तीन डिज़ाइन में है, Georgian style, contemporary style, Mediterranean style. अब ये जो विलास है, अगर एक स्ट्रीट सिर्फ जॉर्जियन स्टाइल की है तो सिर्फ जॉर्जियन स्टाइल की है, तो उस पर एक बहुत अच्छी आपको ना रिदम नज़र आता है कि हर तरफ आपको एक जैसा लैंडस्केप नज़र आता है। तो मेरा ख्याल है कि smart city का ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव था कि smart city ने यहाँ पे थर्टी परसेंट पे मेंबर्स को जो घर बनाने की ख्वाहिश रखते हैं उनको ये अपॉर्चुनिटी दी है कि आप अपने प्लॉट पर घर बनाएँ तो सोसाइटी आपको best of the best services में लाजमी अकोमोडेट करेगी। तो ये ओवरऑल जो smart city की मैं आपको चीज़ें बता रहा था, ये वो चीज़ें थी कि जिसमें smart city के मेंबर्स के लिए डेफिनेटली फ़ायदा है कि गोल्फ कोर्स है आपके पास, आपके पास सारी चीज़ें मौजूद हैं, ऑन ग्राउंड एग्जिस्ट करती हैं, अजम्पशन बेस पे नहीं है। अब यहाँ इस्लामाबाद पिंडी में देख लें तो कम से कम इस टाइम सौ सोसाइटीज़ हैं, सौ में से पाँच सोसाइटीज़ ऐसी हैं जो ज़मीन पर काम कर रही हैं। उन पाँचों में कंपेरिजन कर लें और एरिया सिर्फ देखें, कंपेयर करें गूगल अर्थ पे। मैं आज गूगल अर्थ पे कंपेयर करूँ तो capital smart city का जो एरिया बनता है डेवलप हुआ वो बनता है forty three thousand two hundred twenty four kanal.
तकरीबन राउंड ऑफ कर लें सवा सवा तरतालीस हज़ार, मतलब फोर्टी थ्री थाउजेंड, सवा तरतालीस हज़ार कनाल, इतना बड़ा एरिया स्मार्ट सिटी आज डेवलप कर रहा है। जो सेकंड नंबर पर सोसाइटी आती है उसको पता है एरिया कितना है, पैंतालीस सौ कनाल जो उन्होंने डेवलप किया है। मैं नाम नहीं लेता क्योंकि डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हैं, डेफिनेटली उसकी मार्केट अपनी है, उनके अपने कस्टमर्स हैं, कंज्यूमर्स हैं, जहाँ पे उनके स्टेक्स हैं, मैं नाम नहीं लूँगा। बट अब रेशो देखें कि वन टेंथ रेशो है। फर्स्ट पोजीशन वाले की जो नंबर है गूगल अर्थ पे, मैं ज़ाहिर सी बात है अपने पास से तो फैक्ट्स बना नहीं सकता। गूगल अर्थ पे ओपन चैलेंज है, किसी भी बंदे को, कोई भी इंडिविजुअल चाहे तो स्मार्ट सिटी की सिर्फ लैंड मेजर करे, जो गूगल की अपडेटेड इमेजेस हैं तो उसके मुताबिक forty three thousand two hundred twenty four kanal smart city ने ज़मीन पर डिलीवर करके दिखाया है। ऑन द काउंटर साइड आपको जो एरिया मिलता है six hundred fifty seven kanal multiply, सिर्फ six hundred fifty seven एकड़ मल्टीप्लाई बाई एट कर लें तो उनका एरिया जो निकलता है that is around forty three to forty five hundred kanal, जो बनता है वन टेंथ, यानी दस गुना कम डेवलपमेंट किया है। और वो ब्रांड भी छोटा नहीं है, बहुत बड़ा ब्रांड है। अब उस ब्रांड को भी देख लें तो उसकी वर्थ देख लें और स्मार्ट की देख लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। अब राइट नाउ जो फुटेज आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये आपको एक्सेस वन रोड है जो चक्री गेट सेंटर होगा, पीछे आपको सारा वो नज़र भी आ रहा है। ये इस पे जो पुल है ये भी बन गया। अच्छा, पुल से याद है स्मार्ट सिटी के अंदर ये छठा पुल है जो कंप्लीट हो रहा है। तीन पुल ये chakri road पे, अब overseas central में जाते हैं वहाँ पे तो तीन पुल बन गए हैं, नहीं कॉलम्स बन गए, उनके गार्डर डल रहे हैं। तो छः पुल जो हैं सोसाइटी ने पाँच साल के अंदर बनाए हैं, जो एक सोसाइटी एक पुल भी नहीं बना पाती। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर का स्केल है capital smart city का। अब ये जो रोड है ये पीछे जाके कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है, राइट साइड पे सारा गोल्फ कोर्स है, पीछे जाके overseas prime वन है। ये जामिया मस्जिद की बैक साइड पे जो एरिया है ये capital hills lake view community है। अब capital hills lake view community में एक्सपेक्टेड तो ये था कि विलाज लॉन्च किए जाएंगे, लेकिन आज की डेट में स्मार्ट सिटी ने वहाँ पे ऑफिशियली कुछ भी लॉन्च नहीं किया। जब फ्यूचर में वहाँ पे लॉन्चिंग होगी इंशाल्लाह तो मैं अपडेट लाजमी कर दूंगा मेंबर्स को, जो इस चैनल पे लाजमी पुराने मेंबर फॉलो कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह आपको इस हवाले से बहुत जल्दी नई अपडेट्स मिलेंगी। इलेवन जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक आपने capital smart city की अपडेटेड ट्वेल्व जुलाई तक फुटेज देख लिया है, आपको आइडिया होगा आज की डेट में इन्वेस्टमेंट स्मार्ट सिटी कहाँ स्टैंड करता है। So this was it from today. अगर आप capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो तो एक नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।